नमस्कार and welcome to my YouTube channel English for All. This is Manish Rai. आज प्रस्तुत है वर्ग बारह से India through a Traveller's Eyes. जी, वर्ग बारह से India through a Traveller's Eyes के कुछ महत्वपूर्ण वस्तुनिष्ठ प्रकार के प्रश्न एवं उनके उत्तर। तो आइए इस वीडियो की शुरुआत प्रश्न नंबर एक से करते हैं। बच्चों, पहला प्रश्न है India through a Traveller's Eyes is, अर्थात India through a Traveller's Eyes क्या है? एसे है, स्टोरी है, ड्रामा है, नॉन ऑफ these है। बच्चों, आपका सही जवाब होगा option A, an essay. India through a Traveller's Eyes is an essay, यह एक निबंध है। बच्चों, यहाँ पे अगर ऑप्शन के रूप में एसे न आए और ट्रेवलॉग आए तो आप ट्रेवलॉग लिखेंगे, और यदि ट्रेवलॉग नहीं है तब आप एसे लिखेंगे। तो India through a Traveller's Eyes is an essay, यह एक निबंध है। दूसरा है कि this essay has been written by, यह जो निबंध है, यह जो लेख है, किसके द्वारा लिखा गया है? डोरोथी एल सेयर्स के द्वारा, पर्ल एस बक के द्वारा, जर्मन ग्रीर के द्वारा, इनमें से किसी के द्वारा नहीं। तो आपका सही जवाब होगा option B, Pearl S Buck. तो this essay has been written by Pearl S Buck. Question number third है, पर्ल एस बक वाज खाली स्थान बाय बर्थ। बच्चों, पर्ल एस बक जन्म से भारतीय थी, इटालियन थी, अमेरिकन थी, इनमें से कुछ नहीं थी। तो आपका सही जवाब होगा Pearl S Buck was an American by birth. Option C सही है, Pearl S Buck was an American by birth. वह जन्म से अमेरिकी थी, मतलब उनका जन्म अमेरिका में हुआ था। क्वेश्चन नंबर फोर है, who was born in America but reared, reared का मतलब पालन पोषण होना, रियर्ड इन चाइना। निम्न में से किसका जन्म अमेरिका में हुआ लेकिन पालन पोषण चाइना में हुआ? Option A Dorothy L Sayers, B Pearl S Buck, C Germaine Greer, none of these. तो यहाँ पर भी बच्चों सही जवाब होगा option B Pearl S Buck. Pearl S Buck was born in America but reared in China. Pearl S Buck का जन्म अमेरिका में हुआ था लेकिन लालन पालन शिक्षा दीक्षा चीन में हुई थी। नंबर पाँच है बच्चों, who is known for her travelogue and memoirs. बच्चों ट्रैवलॉग देख रहे हैं ना, इसका मतलब होता है यात्रा वृतांत, और जो ये मेमोयर्स देख रहे हैं इसका मतलब होता है जीवन वृत्त। यानी निम्न में से कौन अपनी यात्रा वृतांत और जीवन वृत्त के लिए जानी जाती हैं? तो डोरोथी एल सेयर्स जानी जाती हैं, या पर्ल एस बक, या जर्मन ग्रीर, या इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही जवाब होगा option number B Pearl S Buck. Pearl S Buck is known for her travelogue and memoirs, मतलब पर्ल एस बक अपनी यात्रा वृतांत और जीवन वृत्त के लिए जानी जाती हैं।
क्वेश्चन सिक्स कहता है कि Pearl S Buck won the Nobel Prize for in 1938, यानी 1938 में पर्ल एस बक को इकोनॉमिक्स के लिए, कि पीस के लिए, कि लिटरेचर के लिए, या इनमें से किसी के लिए नोबेल की प्राप्ति हुई थी। आपका सही जवाब होगा option C, Pearl S Buck won the Nobel Prize for literature in 1938, यानी 1938 में पर्ल एस बक को साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार की प्राप्ति हुई थी। इस प्रश्न को कई प्रकार से पूछ सकता है बच्चों। आपसे पूछेगा कि पर्ल एस बक को साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार कब मिला था, तब जवाब होगा 1938 में। पूछेगा कि 1938 में किस क्षेत्र में मिला था, तो लिटरेचर के लिए मिला था। तो यहाँ पे ऑप्शन सी सही है, Pearl S Buck won the Nobel Prize for literature in 1938। Question seven पूछता है कि Pearl S Buck had an खाली स्थान फैमिली डॉक्टर। बच्चों पर्ल एस बक का जो पारिवारिक डॉक्टर था, जो फैमिली डॉक्टर था ना, वह इटालियन था, वह इंडियन था, वह अमेरिकन था, या इनमें से कोई नहीं था। आपका सही जवाब होगा option B Indian. Pearl S Buck had an Indian family doctor. इनके परिवार का जो डॉक्टर था, जो फैमिली डॉक्टर था ना, जो इनके परिवार का इलाज करता था, वह एक इंडियन था, इसलिए ऑप्शन बी सही है। क्वेश्चन नंबर एट कहता है कि the first woman president of the General Assembly of the United Nations was a woman of, अर्थात निम्न पूछ रहा है बच्चों यहाँ पे कि संयुक्त राष्ट्र की जनरल असेंबली की प्रथम महिला अध्यक्षा एक महिला थी ना, वो कहाँ से थी? इंडिया से थी, अमेरिका से थी, इंग्लैंड से थी, या इनमें से किसी देश की नहीं थी? यहाँ पे आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए, वो इंडिया से थी। अर्थात संयुक्त राष्ट्र की जनरल असेंबली की प्रथम महिला जो अध्यक्षा थी वह भारत से थी। जिसको पढ़ेंगे कि the first woman president of the General Assembly of the United Nations was a woman of India. Question number nine कहता है कि the man in charge of the prisoner exchange in Korea was an Khalsan general. अर्थात किस किस जनरल के देखरेख में, वह जनरल किस देश का था जिसकी देखरेख में कोरिया में प्रिजनर एक्सचेंज हुआ था। तो बच्चों यहाँ सही जवाब होगा ऑप्शन सी, वो भी इंडियन था। अर्थात इसको पढ़ेंगे कि the man in charge of the prisoner exchange in Korea was an Indian general. बच्चों वह इंडियन जनरल था जिसकी अध्यक्षता में, जिसकी देखरेख में कोरिया में प्रिजनर एक्सचेंज हुआ था। क्वेश्चन नंबर दस कहता है कि Pearl S Buck came to India to listen to Khalistan groups of people, यानी पर्ल एस बक भारत में कितने समूह, कितने प्रकार के समूहों से बात करने के लिए आई हुई थी, कितने समूहों की बातों को सुनने के लिए आई हुई थी। तो two groups, three groups, C four groups, D none of these. यहाँ पे आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए, टू ग्रुप्स। एक गांव के गरीब किसान और दूसरा शहर के पढ़े लिखे बुद्धिजीवी। तो यहाँ पे होगा कि Pearl S Buck came to India to listen to two groups of people.
बच्चों क्वेश्चन नंबर 11 कहता है कि Pearl S Buck came to India to see and listen to two groups of people. Pearl S Buck Bharat में दो समूहों से मिलने और उनके, उनकी बातों को सुनने के लिए आई हुई थी। The young intellectuals in the cities, तो एक समूह था शहर के पढ़े लिखे नौजवान और दूसरा क्या था, teachers in the villages, barbers in the villages, peasants in the villages या नॉन ऑफ दीज। तो आपका सही जवाब होगा, सही जवाब होगा पेजेंट्स इन द विलेजेस, अर्थात पर्ल एस बक भारत में वो आई हुई थी तो उनका इरादा था कि वे शहर के युवा पढ़े लिखे लोगों से मिलें, उनकी बातों को सुने और गांव के गरीब किसानों से मिलें और उनकी बातों को सुने। तो ये ऑप्शन सी सही जवाब होगा, पेजेंट्स। नंबर 12 है कि the life span in India was only Khalistan years, यानी भारतीय लोगों का जीवन काल क्या था। यहाँ पूछ रहा है कि भारतीय लोगों का जीवन काल क्या था। जब पर्ल एस बक भारत आई हुई थी उस समय भारत के लोगों का जीवन काल क्या था। तो बच्चों यहाँ पे ऑप्शन बी होगा 27, सिर्फ 27 साल। The life span in India was only 27 years. Question 13 है, according to Pearl S Buck who had equally a strong hold upon both the peasants and the intellectuals, यानी पर्ल एस बक के अनुसार आपको बताना है कि निम्न में से किसकी किसानों पर भी और पढ़े लिखे लोगों पर भी बराबर की पकड़ थी। यानी निम्न में से किस भारतीय की किसानों पे भी पकड़ थी और शहर के पढ़े लिखे बुद्धिजीवियों पे भी पकड़ थी। आपका सही जवाब होगा option A Mahatma Gandhi ji. Mahatma Gandhi had equally a strong hold upon both the peasants and the intellectuals, यानी पर्ल एस बक के अनुसार महात्मा गांधी की समान रूप से पकड़ थी शहर के बुद्धिजीवियों पर भी और गांव के गरीब किसानों पर भी। नंबर 14 पूछता है बच्चों कि Pearl S Buck talks about the fruitless land between, यानी पर्ल एस बक है ना एक जमीन की बात करती हैं, खेतों की बात करती हैं, वो कहाँ के, मतलब मेरे कहने का मतलब है कि talks about the fruitless land, यानी उस ज़मीन की बात करती है जो बंजर है, जहाँ पे कुछ उगती नहीं है, जहाँ पे सिंचाई का साधन नहीं है। तो वह जिस भूमि की बात करती है वह भूमि किन दो शहरों के बीच में है, Delhi and Bombay, Bombay and Madras, Madras and Delhi, या कोई नहीं। आपका सही जवाब होगा option B Bombay and Madras. Ji Bombay and Madras, यानी जिस जमीन की बात कर रही हैं, बंजर भूमि की बात कर रही हैं, जहाँ पे सिंचाई के साधन के अभाव में कुछ उगता नहीं है, तो जिस भूमि की बात कर रही है पर्ल एस बक, वह जमीन बॉम्बे और मद्रास के बीच की है।
नंबर पंद्रह, according to Pearl S Buck the floors in the villages were smoothed and polished with the mixture of. बच्चों पर्ल एस बक के अनुसार गांव में, गांव के घरों के जो फर्श होते थे ना, उसको लीपा जाता था, उसको चम-, चमकाया जाता था किस चीज से? Option A cow dung and water, यानी गाय का गोबर और पानी से। बी सोयल एंड वाटर, मिट्टी और पानी से। सी पेंट से। डी नॉन ऑफ दिस से, इनमें से किसी से नहीं। तो बच्चों आपका सही जवाब होगा option A cow dung and water, यानी भारत के गांवों में जो घरों के फर्श होते थे ना, वे गाय के गोबर और पानी के मिश्रण से लीपे और चमकाए जाते थे, इसलिए ऑप्शन ए सही है, काउ डंग एंड वाटर। अगला क्वेश्चन है सोलह नंबर बच्चों, the features of Kashmiri are as classic as the. बच्चों फीचर्स का अर्थ होता है चेहरे का कोई अंग, जैसे आंख, नाक, कान, मुंह इत्यादि, और क्लासिक का मतलब होता है सुंदर। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि कश्मीर के लोगों की के जो आंख, नाक, कान और मुंह थे ना, वे उतने ही सुंदर थे जितने कहाँ के लोग के, ग्रीक के या रोमन्स के या पर्सियंस के या इनमें से किसी के नहीं। तो आपका सही जवाब होगा option A Greek. The features of Kashmiri are as classic as the Greek. मतलब हुआ कश्मीर के लोगों की जो बनावट होती है ना, उनका जो आंख, कान, नाक, मुंह होता है वह उतना ही सुंदर होता है जितने ग्रीक के लोगों का, इसलिए ऑप्शन ए सही है। सत्रह नंबर प्रश्न पूछता है बच्चों कि द पीपल ऑफ खाली स्थान, यानी कहाँ के लोग, मस्ट बी रेकॉन्ड, रेकॉन का मतलब मानना या समझना होता है, as belonging to the Caucasian race. बच्चों कॉकेशन रेस का मतलब होता है गोरी जाति के लोग, यानी कहाँ के लोगों को गोरी जाति के आ, लोगों के रूप में माना जाना चाहिए, यानी कहाँ के लोग गोरी जाति या गोरी प्रजाति के लोगों को समझा जाना चाहिए। तो यहाँ पर भी ऑप्शन ए होगा India, the people of India must be reckoned, यानी भारत के लोगों को माना जाना चाहिए या समझा जाना चाहिए as belonging to the Caucasian race, यानी भारत के लोगों को भी गोरी जाति के सदस्य के रूप में माना जाना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 18 कहता है during her visit to a certain village. आपको पता है ना बच्चों, पर्ल एस बक एक गांव में आई हुई थी, तो क्या हुआ सुनिए। During her visit to a certain village, यानी एक गांव में पर्ल एस बक आई हुई थी, she saw an ageing man, वहां पे उन्होंने एक वृद्ध व्यक्ति को देखा, inside the house, inside the cottage, inside the cage या नॉन ऑफ these, यानी वह व्यक्ति जिस वृद्ध व्यक्ति को उन्होंने देखा वह वृद्ध व्यक्ति घर के अंदर था, कॉटेज झोपड़ी के अंदर था, केज पिंजरे के अंदर था, या इनमें से किसी के अंदर नहीं था। तो ऑप्शन सी सही होगा, cage. During her visit to a certain village Pearl S Buck saw an ageing man inside the cage, वह व्यक्ति पिंजरे के अंदर था, घर के अंदर नहीं था, झोपड़ी के अंदर भी नहीं था।
The cotton garments of the ageing man were, वह जो बूढ़ा व्यक्ति जो पिंजरे के अंदर था ना बच्चों, उसके जो कॉटन गारमेंट्स थे, उसके जो सूती के कपड़े वह पहन रखा था ना, तो उस सूती के उन कपड़ों का रंग क्या था? Option A white, B snow white, C red, D none of these. यहाँ पे बच्चों सही जवाब होगा ऑप्शन बी स्नो व्हाइट, यानी उस वृद्ध के जो सूती के कपड़े थे, जो कॉटन गारमेंट्स थे ना, स्नो व्हाइट, बिल्कुल बर्फ की तरह, बिल्कुल बच्चों साफ थे, बिल्कुल सफ़ेद थे, इसलिए ऑप्शन बी सही होगा। नंबर ट्वेंटी है कि the younger brother of the house, उस घर का जो छोटा भाई था, was called to kill a dangerous, उसको बुलाया गया क्या मारने के लिए? स्नेक, डॉग, उल्फ या नॉन ऑफ दीज. तो आपका सही जवाब होगा स्नेक। उस घर के जो युवा व्यक्ति था ना, छोटा भाई था ना, उसको एक खतरनाक सांप को मारने के लिए बुलाया गया था, इसलिए ऑप्शन ए स्नेक सही है। क्वेश्चन नंबर बीस कहता है कि the food was served on fresh green खाली स्थान लीव्स इंस्टेड ऑफ प्लेट्स, यानी जिस घर में ये गई हुई थी ना, वहाँ पे खाना परोसा गया था। तो बच्चों मैंगो लीव्स पे, बनाना लीव्स पे या पीपल लीव्स पे? तो आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी बनाना, यानी केले के पत्ते पर, प्लेट्स में नहीं बच्चों, केले के पत्ते पे खाना परोसा गया था, इसलिए इसको पढ़ेंगे कि the food was served on fresh green banana leaves instead of plates. Plates के बजाय वहाँ पे खाना केले के हरे साफ पत्ते पे परोसा गया था। ट्वेंटी सेकेंड है कि from babyhood the Indian children are taught the right hand is for खाली स्थान clean services, dirty services, low services या नॉन ऑफ these services. कहने का अर्थ है कि बचपन से ही भारतीय बच्चों को सिखाया जाता है कि जो दाहिना हाथ है ना, वह किस प्रकार के काम के लिए है, क्लीन अच्छे काम के लिए, डर्टी गंदे काम के लिए, लो नीचे काम के लिए, नॉन ऑफ दीज कोई नहीं। तो बच्चों यहाँ पे क्लीन, यानी भारतीय बच्चों को शुरू से ही सिखाया जाता है कि दाहिना हाथ जो होता है ना, वह क्लीन यानी अच्छे कार्यों के लिए होता है। जिसको पढ़ेंगे कि from babyhood the Indian children are taught the right hand is for clean services. Twenty third है बच्चों, religion is ever present in Chinese life, Indian life, American life या नॉन ऑफ दीज. यहाँ पे सही जवाब होगा इंडियन लाइफ, यानी भारतीयों के जीवन में धर्म हमेशा मौजूद होता है। मतलब भारत में धर्म को इतना तवज्जो दिया जाता है, दुनिया के किसी अन्य देश में धर्म को इतना तवज्जो नहीं मिलता है। तो यहाँ पे होगा religion is ever present in Indian life. Twenty four है बच्चों की द राइटर ब्लेम्स, यानी पर्ल एस बक आरोप लगाती हैं चाइनीज पे, द English पे, इंडियंस पे, for all the ills of India. बच्चों यहाँ पे जो इल्स देख रहे हैं ना, इस इल्स का मतलब होता है मुसीबत, यानी भारत के लोगों के सामने जितनी मुसीबतें हैं ना, उन सारी मुसीबतों के लिए पर्ल एस बक किसको जिम्मेदार मानती हैं? चीनियों को, अंग्रेजों को, भारतीयों को या किसी को नहीं। तो यहाँ पे बच्चों आपका सही जवाब होगा option B the English. The writer blames the English for all the ills of India, अर्थात पर्ल एस बक गोरे लोगों को, अंग्रेज लोगों को भारत के लोगों की मुसीबतों के लिए जिम्मेदार मानती हैं।
ट्वेंटी फिफ्थ है बच्चों कि according to Pearl S Buck the poverty of Indian peasants can be compared only with the peasants, यानी पर्ल एस बक के अनुसार भारतीय किसानों की गरीबी की तुलना कहाँ के किसानों से की जा सकती है? Chinese, Russian, American, none of these. आपका सही जवाब होगा option B Russian. According to Pearl S Buck the poverty of Indian peasants can be compared only with the Russian peasants, यानी भारत के किसानों की गरीबी की तुलना सिर्फ और सिर्फ रूस के किसानों से ही की जा सकती है, किसी अन्य देश के किसानों से नहीं। ट्वेंटी सिक्स है बच्चों कि according to Pearl S Buck the main quality of leader is, यानी पर्ल एस बक के अनुसार एक नेता की सबसे मुख्य गुण क्या होना चाहिए, यानी नेता बनने का मुख्य गुण क्या होता है? तो डिसऑनेस्टी, बेईमानी, सेल्फिशनेस, स्वार्थ, सेल्फलेसनेस, निस्वार्थता या none of these. Option C सही होगा, निस्वार्थता, selflessness. According to Pearl S Buck the main quality of a leader is selflessness. Ji twenty seven है बच्चों कि अमेरिका या the world needs to learn a lesson of from India, यानी अमेरिका को या दुनिया को भारत से एक सबक सीखने की जरूरत है, और वह सबक किस चीज़ की? ह्यूमैनिटी की, क्रुएल्टी की, बोथ या नॉन ऑफ दीज. तो सही जवाब होगा बच्चों ह्यूमैनिटी। अमेरिका और the world needs to learn a lesson of humanity from India, अर्थात अमेरिका को भारत से मानवता की पाठ पढ़ने की जरूरत है। नंबर ट्वेंटी एट है बच्चों, the American war of independence shrinks in size and concept when compare to the Khalistan war of independence, यानी अमेरिका की जो स्वतंत्रता संग्राम की लड़ाई है ना, उस लड़ाई को किस देश की स्वतंत्रता संग्राम की लड़ाई से तुलना करने पर अमेरिकन वार ऑफ इंडिपेंडेंस बौना दिखता है? आपका ऑप्शन बी होगा सही जवाब, Indian. The American war of independence shrinks in size and concept when compare to the Indian war of independence, यानी जब अमेरिका स्वतंत्रता संग्राम की तुलना भारत के स्वतंत्रता संग्राम से की जाती है तो अमेरिकन स्वतंत्रता संग्राम की लड़ाई बौनी साबित होती है, इसलिए ऑप्शन बी सही होगा। The American war of independence shrinks in size and concept when compare to the Indian war of independence. और अंतिम क्वेश्चन है twenty nine, the book Come My Beloved, यानी इनकी जो रचना है Come My Beloved has Chinese background, Indian background, Japanese background या नॉन ऑफ दीज. यहाँ पर भी सही जवाब होगा बच्चों ऑप्शन बी इंडियन बैकग्राउंड। याद रखिएगा कि पर्ल एस बक की जो पुस्तक है कम माई बिलव्ड वह भारतीय पृष्ठभूमि पे लिखी गई है, यानी भारत की स्थिति पे लिखी गई है। तो ये रहे बच्चों उनतीस अति महत्वपूर्ण वस्तुनिष्ठ प्रकार के प्रश्न एवं उनके उत्तर। लेकिन मैं आपसे फिर से कहना चाहूँगा बच्चों कि इन उनतीस प्रश्नों तक ही अपनी तैयारी को सीमित न रखें। आप मेरे यूट्यूब चैनल पे India through a traveller's eyes की वीडियो पहले से ही अपलोड है, लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन वाली, उसको आप बार बार पढ़ें और फिर इस वीडियो को देखें ताकि आपकी तैयारी पूर्ण हो जाए और आप परीक्षा में बेहतर कर सकें। आप परीक्षा में बेहतर करें, इसी उम्मीद के साथ जय हिंद।